हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीम आनंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, आज फिर से मैं एक नए घर में आ गया हूं और पूरा का पूरा जो आंगन है, पूरा घर है, वो पेड़ पौधों से भरा हुआ है। और घर को आप देख ही पा रहे होंगे कि किस स्थिति में है। बावजूद जो हैं गार्डनिंग के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं। कोई भी घर का ऐसा हिस्सा नहीं है जहां पर इन्होंने गार्डनिंग नहीं की है। हर तरफ गार्डन नज़र आता है, चाहे घर के आगे हो, पीछे हो, गेट की तरफ हो। तो चलिए, जिन्होंने इस गार्डन को तैयार किया है उनसे हम मिलते हैं और आगे की बातचीत उन्हीं से ही करते हैं। तो दोस्तों, आज हम जिस घर में आए हुए हैं, दीदी सामने ही यहाँ पर खड़ी है और दीदी ने बहुत सुंदर तरीके से अपने घर को जो है सजा रखा है और मोस्टली जो है यहाँ पर Waste material हमें इनके घर में दिखाई देता है। हालांकि घर बहुत छोटा है, ऐसी स्थिति नहीं है कि गार्डनिंग जो है बहुत ज़्यादा करे, उसके बावजूद आप देख रहे होंगे कि शौक़ इतना ज़्यादा है कि घर में कोई जगह इन्होंने खाली नहीं छोड़ी है और पूरे घर को तो गार्डन बना ही दिया है। साथ ही साथ इस समय जो है बहुत सारे जो पॉलीथीन वगैरह है उसमें भी बहुत सारे पौधे भी बना रही है। तो दीदी, बहुत स्वागत है आपका Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल में।
आपका भी स्वागत है हमारे घर में।
दीदी, इतना सुंदर जो गार्डन आपने तैयार किया है, लगभग कितने साल से कर रही हैं इस गार्डनिंग को?
कम से कम 10 साल हो ही गए, 10 साल से यही काम करते हैं।
10 साल से इसको कर रही हैं।
हाँ
बहुत सुंदर। और हर एक जगह आपने इतने ज़्यादा प्लांट को लगा रखा है, कहाँ से शौक़ पैदा हुआ?
जी, बचपन से ही शौक था और थोड़ा बहुत देख देख के भी शौक हो जाता है कि सब अपने अपने घर में लगा रहे हैं, हम भी लगाएं, ऐसे करके हम लगाते हैं।
तभी लगाना शुरू कर दिया।
हाँ
तो इससे पहले कि आपके पूरे गार्डन को दिखाएं, आपका थोड़ा सा परिचय जानना चाहेंगे। आपका नाम और कहाँ रहती हैं?
जी, हमारा नाम रमावती वर्मा है, हम दिनेशपुर में रहते हैं, दिनेशपुर गंगा प्लांटेशन में।
दिनेशपुर प्लांटेशन जो कि उत्तराखंड में है, वहाँ पर है।
हाँ हाँ।
और नाम क्या बताया आपने?
रमावती वर्मा।
रमावती वर्मा।
वर्मा, हाँ।
ठीक, बहुत सुंदर। और ये जो मुझे प्लांट सबसे पहले यहाँ मैं देख रहा हूँ, बहुत सुंदर सा प्लांट लग रहा है और बहुत हरा भरा रहता है ये प्लांट। अच्छा दीदी, ये जो डिफेनबेचिया का पौधा आपने लगा रखा है, ये कितने साल पहले आपने लगाया था?
हाँ। 3 साल के हो गए, 3 साल हो गए लगाए हुए।
तो एक पौधा ही लाए थे या ये जो दोनों पौधे दिखाई दे रहे हैं तो दोनों लाए थे?
दोनों लाए थे हम।
और इसमें जो है ये जो कुछ बंधा हुआ मैं देख रहा हूँ एक कपड़ा, तो ये क्या?
अब जी अब इसमें बना रहे हैं, कलमी बनाएंगे, अभी इससे 2 हो जाएगा, 2-3 हो जाएगा।
अच्छा, ये Grafting जो है कर रखा है, तो इसमें जो है ये जड़ें भी आना शुरू हो गया।
हाँ हाँ हाँ, जड़ भी आना चालू हो गया है।
तो ये मैं देख रहा हूँ कुछ जो सूती कपड़ा जो पोछा लगाने के लिए यूज़ होता है, तो जैसे यहाँ से बांधा तो यहाँ से पहले आपने थोड़ा सा छिला था क्या?
हाँ वो नहीं नहीं, छीला नहीं था, वैसे ही बांध दिया है मिट्टी लगा करके,
अच्छा, मिट्टी केवल ऊपर से लगाया और ऐसे बांध दिया।
और पाउडर दवाई है और मिट्टी है, उसमें लगा करके बांध दिए हैं।
अच्छा, जो रूटिंग पाउडर होता है वो मिट्टी में मिलाया या सीधा पहले इसमें लगाया था?
हाँ, मिलाया है।
मिट्टी में मिला करके तब आपने जो है इस तरह से बांध दिया।
हाँ हाँ,
जो बांधा था आपने, तो लगभग कितने पहले इसको बांधा था?
1 महीने हो गए बांधे हुए।
एक महीना। और देखिए रूट्स से कितने अच्छे से इसमें निकल रहे हैं।
हाँ,
और ऐसे ही पौधे क्या ये भी आपने तैयार किए हैं इधर जो लगे हुए हैं?
इसमें तो ऐसे ही पौधे वो तैयार किए हैं।
इसमें जो है नीचे से भी निकलते रहते हैं?
ये नीचे से भी निकलता है,
नीचे से नहीं निकलता?
नीचे से भी निकलता है।
अच्छा, नीचे से भी निकलते हैं।
हाँ
और इस तरह से कटिंग से भी आप जो है तैयार कर लेते हैं, इस तरह से जो कलम है वो बना करके।
हाँ हाँ हाँ,
ये भी और एक पौधा देख रहा हूँ, बहुत सुंदर सा लग रहा है।
इसमें 3 कल इसमें भी बांध दिए हैं, इसमें भी वैसे ही करके 3 पेड़ हो जाएगा, cutting कर दे।
तो सब आप जो है मिट्टी में जो रूटिंग पाउडर है वो लगा करके तब बांध देते हैं, और इस तरह से जो कपड़े होते हैं तो उसी से बांध रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ,
तो इसमें जैसे ये 3 कल्ले हैं तो तीनों में अलग अलग 3 पौधे बन जाएंगे।
3 पौधे बन जाएंगे।
इसमें भी ये जड़ आ चुका है, निकल रही है, तो अब तो ये कभी भी लगा सकते हैं इसको।
हाँ हाँ, ये लगाने लायक हो गया है, गमला ला करके लगाएंगे इसको।
और मैं देख रहा हूँ कि पॉलीथीन में भी आपने ये लगा दिया है, अलग अलग जो पाम है, लेडी पाम है।
हाँ, पोलोथीन में भी लगा दिए हैं, पोलोथीन है, पन्नी बच जाता है, कहाँ फेंके, उसी में काट काट के पौधा लगा देते हैं।
तो ये जो पौधा है ये बीज से तैयार है या कहीं से पौधा लाए थे?
ये बीज से तैयार है, बीज लगाए हैं।
अच्छा, बीज ही मिट्टी में डाल दिया और उससे ये उगाए।
हाँ हाँ
देखिए इस तरह से कई पौधे जो है यहाँ पर तैयार कर रखे हैं।
हाँ
और मैं देख रहा हूँ सजावटी पौधे बहुत ज़्यादा है आपके घर में, तो मुझे लग रहा है कि विशेष लगाव है इनसे।
हाँ,
बहुत सुंदर। यहाँ पर देखिए एक तरफ से कई सारे सजावटी पौधे नज़र आएंगे। ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और छोटे गमले में है।
ये छोटे गमले में लगा रखे हैं।
ठीक, ये वाला भी काफ़ी सुंदर लग रहा है।
हाँ,
तो ये जो मिट्टी वगैरह आप इनको लगाने के लिए बना रहे हैं, तो क्या मिट्टी में मिलाते हैं?
जैसे मिट्टी अपना बारीक फोड़ के वो कर लेते हैं और वो गोबर का खाद उसमें मिलाते हैं।
गोबर के खाद मिला के फिर गमले में मिट्टी भर के फिर लगा देते हैं।
ठीक। और उसमें जो है रेता वगैरह मिलाते हैं?
ना, रेता नहीं मिलाते हैं, खाली हाँ मिट्टी रहेगा, गोबर का खाद रहता है।
खाली गोबर की खाद, मिट्टी। और कभी कोई किचन से जो निकलता है आपके सब्जियों के छिलके वगैरह, इन सब का यूज़ करते हैं?
उसको भी एक जगह रख देते हैं, वो भी सड़ जाता है, खाद बन जाता है, उसको भी यूज करते हैं हम लोग।
उसको भी मतलब जैसे कहीं एक गड्ढा बना करके रख दिया है, एक जगह इकट्ठा किया, वैसे करके यूज़ कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, उसका भी खाद बना के इसमें डाल देते हैं।
क्योंकि आपके यहाँ नीचे काफ़ी जगह भी है और इन सब जगह का आप यूज़ भी अच्छे से कर रही हैं। और जिनके पास जगह नहीं है तो वो किसी बाल्टी में या ड्रम वगैरह में सब्जियों को छिल करके कर सकते हैं।
हाँ, उसका भी उसमें भी कर सकते हैं।
और ये जो पौधा दिखाई दे रहा है मुझे, बहुत बड़ा सा बेल है, इसमें फूल आते हैं?
हाँ, फूल आते हैं, ऑरेंज रंग के बहुत ही खिलते हैं, ठंडियों में भी खिलते हैं ये।
अच्छा, सर्दियों में फूल इसमें आते रहते हैं।
हाँ, पूरा छत भर जाता है।
ठीक। और इधर मुझे काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है कुछ प्लांट। ये जो है तुलसी जी हैं, तो पूजा पाठ यहीं पर रोज होती होगी।
हाँ, तुलसी जी हैं। हाँ, पूजा यहीं पे करते हैं।
और आसपास जो भी जगह है मैं देख रहा हूँ कि पॉलीथीन है तो कोई छोटा गमला है, सब में आपने कुछ ना कुछ लगाया है।
पॉलीथीन में, डिब्बे में, जो मिलता है, कट्टे में भी लगा देते हैं हम लोग।
अच्छा, ये जो जेट प्लांट आपने लगाया है पॉलीथीन में, तो ये भी क्या ब्रांच से ही इसका तैयार किया, जो कटिंग है उसी से तैयार है?
ये हाँ, कठिन से तैयार किए हैं।
ठीक ठीक, ये सब चीज़ें ऐसे ही बन रही है।
हाँ,
तो इतना पेड़ पौधे आपके पास हो गए हैं तो इनको क्या घर में ही रखते हैं या कहीं बेचते भी हैं?
नहीं, घर में ही रखते हैं, जो ले जाता है बेच भी देते हैं इसमें से।
अच्छा, जो कई बार तैयार जो कर रहे हैं एक्स्ट्रा तो उसको इसमें बेच भी देते हैं आसपास में।
हाँ हाँ
बहुत सुंदर। तो आसपास में इस तरह से पौधे भी बांटने का काम हो रहा है।
हाँ
और ये पौधा देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसका बैग लग रहा है मुझे ये तो।
हाँ, ये बैग है।
अच्छा, और इसमें देखिए कितने सुंदर जो है पत्ते लग रहे हैं। कोलियस का है। इसमें और भी कोलियस आपके पास है या एक यही है?
हाँ, और कलर के भी हैं।
और कलर के भी है।
हाँ
इधर स्नेक प्लांट लगा रखा है आपने। और ये किसमें है? टिन है।
हाँ, और डिब्बे है, डिब्बा काट के, वो जो तेल वाला डिब्बा होता है वही काट के लगाए उसमें।
ये प्लांट भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये गमले वगैरह कहाँ से खरीदना होता है, नर्सरी से?
नहीं, बाज़ार में मिल जाता है, बाज़ार से ले आते हैं।
अच्छा, बाज़ार से ले आते हैं, प्लास्टिक की दुकान वगैरह से।
हाँ हाँ,
यहाँ भी क्रोटोन दिखाई दे रहा है, काफ़ी अच्छे अच्छे क्रोटोन आपके पास है।
ये जो है कितने दिन हुए ये कलेक्ट कर रहे हैं? 10 साल से ही कलेक्ट कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके?
हाँ, इसमें से वो cutting करके ये छोटा पेड़ इधर लगाए, ये बड़ा पेड़ था वो।
अच्छा, cutting से बना रहे हैं और cutting में जो है पाउडर का यूज़ करते हैं आप।
हाँ, ये cutting से बना है। हाँ।
ठीक, देखिए कितने सुंदर सुंदर पौधे यहाँ हो रहे हैं और अलग अलग वैरायटी बहुत सारा इकट्ठा कर रखा है। मैं तो हैरान हूँ, यहाँ हम सबके घरों में ये सब चीज़ें नहीं होती है और यहाँ पर जो है इतने सारे plants को उन्होंने लगा रखा है। यहाँ हैंगिंग भी बना दिया आपने।
हाँ, ये भी लगा दिया है।
ये किस में लगाया है आपने? ये भी कोई Waste material लग रहा है।
ये भी डिब्बा है, काट करके वो बना दिए हैं टांगने वाला।
प्लास्टिक का जो डिस्पोजल है बड़ा, वो जो है उसी टाइप का लग रहा है ये, तो इसी में लगा दिया आपने ये टर्टल वाइन।
हाँ। हाँ,
यहाँ भी ये वॉन्डरिंग जो लगा दिया और ये किसमें लगाया है, जो छोटा तेल का गैलन होता है वो है, यहाँ से भी छेद करके आपने लगा दिया।
ये भी डिब्बा है। हाँ। हाँ।
ये कैसे लगाया था? जैसे ये छोटा सा टुकड़ा यहाँ से काट करके इसमें से डाला था क्या?
हाँ, ये काट करके उस जैसे वो डिब्बा में मिट्टी भरा हुआ है ना, सुराख करके और वो डाली काट के उसी में वो लगा देते हैं, हो जाता है।
हाँ, अच्छा ठीक है, चारों तरफ से इस तरीके से है लगा दिया।
हाँ हाँ,
ऊपर नहीं लगाया आपने, ऊपर से यहाँ से पानी डालते हैं, ये पानी डालते हैं।
ऊपर से पानी डालने के लिए वो बना रखे हैं।
एक दो पौधे फिर भी उगाए हैं यहाँ से, बहुत सुंदर।
हाँ। हाँ,
और यहाँ पर जो है एक स्लिप बना हुआ है और यहाँ पर देखिए कितने सारे जेट प्लांट, तो सब cutting से तैयार है।
सब cutting से तैयार करें।
ये भी टर्टल वाइन की एक वैरायटी है और ये सारा पोर्चुलेका ये सब cutting से ही तैयार है।
हाँ, सब cutting से तैयार है।
और देखिए कोई भी चीज़ ऐसा नहीं है, बहुत कम खरीदे हुए चीज़ें लगेंगे। ये जो भी टॉफ़ी के कंटेनर वगैरह आते हैं सब उसका आपने यूज़ किया है मोस्टली।
हाँ, सब उसी का किए हैं।
ये प्लास्टिक के जो कंटेनर है ख़राब हो जाते हैं घर में, तो उसका भी आपने यूज़ किया है।
हाँ, उसका भी यूज कर देते हैं।
बहुत सुंदर लग रहा है। और बाहर भी मैं देख रहा हूँ बहुत बड़े बड़े पौधे कुछ एक है और काफ़ी अच्छे फूल उसमें हो रहे हैं।
हाँ, बाहर भी लगाए हैं।
गुड़हल भी है, कनेर भी है, टिकोमा है और इधर जो है डबल चांदनी का ये पौधा मुझे लग रहा है।
हाँ। हाँ, ये डबल चांदनी है।
पूरा फूलों से देखिए पूरा भरा हुआ है चारों तरफ से। और मैं अगर गेट को घर के दिखाऊं तो आप गेट को देख के ही घर की हालत समझ सकते हैं। इस तरह का इनका गेट है, लेकिन फिर भी दीदी का जो शौक़ है बहुत अच्छा है कि ऐसे हालत में भी इतने ज़्यादा Gardening का शौक़ ये रखती हैं।
भाई हम
Gardening को कब समय देना होता है, सुबह या शाम को?
सुबह शाम दोनों टाइम देखना पड़ता है।
दोनों टाइम ही देखते हैं।
हाँ,
और पानी वगैरह का जो है सुबह डालना ज़्यादा सही है या शाम को?
जैसे गर्मी में दोनों टाइम डालते हैं ना, सुबह भी देना पड़ता है हल्का, शाम को भी देना पड़ता है।
और सर्दियों में?
ठंड में 2-3 दिन में देना पड़ता है, डेली नहीं।
अच्छा, डेली नहीं, तो कई लोग होते हैं कि डेली डालते हैं और ज़्यादा पानी की वजह से पौधे ख़राब भी होते हैं।
हाँ, डेली डालने से पौधा खराब हो जाता है।
अच्छा, यहाँ पूजा पाठ भी कर रहे हैं इस पौधे में, ये कौन सा पौधा है?
समी का पेड़ है ये तो।
ठीक, शमी का पौधा है और इसी में पूजा पाठ भी इसकी होती है।
हाँ हाँ
यहाँ भी कई सारे पाम मैं देख रहा हूँ। ये भी एक सुंदर सा जो है प्लांट है। ये सब कटिंग से ही तैयार है
हाँ, सब कठिन से तैयार है।
और ये वाले बीज के हैं।
हाँ, ये बीज के
और यहाँ भी बहुत बड़ा जो है गुड़हल का पौधा है, ऊपर खिल भी रहे हैं।
फूल बहुत खिलता है ये।
ये मेरे ख्याल से सुबह सुबह पूजा के लिए सब तोड़ लेते होंगे।
हाँ, सब ले जाते हैं पूजा के लिए ना, पेड़ खाली हो गया है।
और मुझे तो लग रहा है कि घर में जो यूज़ होता है आस पड़ोस वाले भी काफ़ी लेते होंगे,
हाँ, सब ले जाते हैं, यहीं से फूल ले जाते हैं पूजा के लिए।
क्योंकि इनकी कलियां देख करके मुझे पता चल रहा है कि पूरा भरा हुआ है। इसका मतलब डेली ये पौधा फूलों से लदा हुआ रहता है।
हाँ, सुबह ये पेड़ बहुत भर जाता है, सब ले जाते हैं पूजा करने के लिए।
बहुत अच्छा हैंगिंग आपने बना रखा है यहाँ भी। और देखिए प्लास्टिक की नॉर्मल चीज़ें जो 10 रुपए में हमें मिल जाता है ये सब चीज़ें, और वो हम यूज़ करने के बाद जब फेंक देते हैं पुरानी हो जाती है, तो देखिए यहाँ ऊपर से तार लगा करके और उसी के सहारे इसको लटका रखा है। ये सब तो मेरे ख्याल से बहुत आसानी से हो जाता होगा
हाँ, ये इसका भी डाल तोड़ के लगा सकते हैं।
कहीं से भी।
हाँ, इसका भी वो पेड़ कटिंग से ही तैयार करते हैं।
यूफोर्बिया मिली यहाँ पर है, तो ये सब भी कटिंग का ही है।
हाँ, ये कटिंग का भी ये भी
ठीक। अच्छा, ये वाला कौन सा पौधा है?
ये खट्टा, इसमें फल आता है, खट्टा खट्टा फलता है।
अच्छा, खट्टे फल होते हैं वो वाले हैं।
हाँ हाँ
इसमें काफ़ी अच्छे खिल रहे हैं यूफोर्बिया मिली।
हाँ, ये तो बहुत खिल जाते हैं, ये धूप से थोड़ा सूख गया है, ज़्यादा धूप लग गई है इसको।
और ये मुझे लग रहा है कि ब्रह्म कमल का पौधा है, इसको भी आपने क्या कटिंग से ही लगाया था?
हाँ, ये ब्रह्म कमल का है, कटिंग से तैयार कर रखे हैं।
ये लगभग कितना पहले लगाया होगा?
इसको 1 साल हो गए लगाए।
1 साल हो गया। और ये भी इसी पॉलीथीन में ही लगाया था शुरू से ही।
हाँ, पॉलीथीन में लगाए।
किनारे भी ये वाला पौधा काफ़ी सुंदर लग रहा है। और यहाँ भी वही जो पॉलीथीन है ब्लैक कलर का, उसमें आपने लगा दिया।
हाँ।
देखिए पौधे की कोई कमी नहीं है, जिस कोने में भी जहाँ भी मैं जा रहा हूँ इतने सुंदर सुंदर पौधे हैं। जगह घर में बिल्कुल नहीं बचा है इन पौधों की वजह से। और गमले तो है ही है, साथ में जो भी कुछ मिला। देखिए यहाँ पर धूप हो रहा है, पूजा पाठ के लिए भी हो जाता है ये धूप, और देखने में हरा भरा कितना सुंदर जो है लगता है।
हाँ, धूप लगा रखे हैं।
देखिए प्लास्टिक के किस कंटेनर में लगा हुआ है।
हाँ।
ये वाला पौधा तो बहुत सुंदर लग रहा है। तो ये जो इतने सारे पन्नी में आप लगा रहे हैं पौधे, इसमें मरते नहीं हैं?
ना, मरते नहीं। अपना कटिंग करके ना नीचे पहले तैयार कर लेते हैं, उसके बाद पन्नी में लगा देते हैं।
इनमें कोई ठीक, और इनमें पानी नहीं जमता है बारिश वगैरह इन दिनों जैसे डेली हो रही है तो?
नहीं, इसमें पानी निकलने के लिए बना रखे हैं, नीचे से सुराख कर रखे हैं।
अच्छा, सब में आपने नीचे जो है सुराख कर रखा है, तब उसका यूज़ किया।
हाँ हाँ। हाँ।
यहाँ पर भी मुझे कोलियस, क्रोटोन, साइकस सब चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है। ये अपराजिता का पौधा है।
हाँ, दो कलर का लगा रखे हैं इसमें भी, एक बड़ा वाला है, एक छोटा वाला है।
अच्छा, ये नीले कलर का है।
हाँ, सफ़ेद वाला भी है।
अच्छा, वाइट कलर का भी है।
हाँ।
यहीं पर सब मिक्स है। ये वाइट कलर का मुझे दिखाई दे गया, यहाँ वाइट कलर का भी है और डबल वाला भी यहीं पर ही है।
हाँ, वाइट। हाँ। हाँ, डबल वाला इधर इधर कोने में लगा।
अच्छा, उधर की तरफ है।
हाँ,
बहुत सुंदर। और यहाँ देखिए, यहाँ एक कट्टे में देखिए, ये कट्टे में कब रखा है इसको आपने?
ये इसको बहुत दिन हो गए लगाए हुए।
ये देखिए कट्टे में जो गुड़हल है कितने ज़्यादा हो रहे हैं और कितने मोटे मोटे ब्रांचेस इसके हो गए हैं, और ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल ज़मीन पर ही लगा हुआ है।
ये भी पूरा फूल से भर जाता है।
ये रक्त जवा इसका नाम है और काली पूजा जो होती है, काली माता की पूजा, उसमें इसका बहुत यूज़ होता है।
हाँ, उसमें लग। हाँ।
ठीक, अभी ये पूरा खिला नहीं है आज। यहाँ भी वॉन्डरिंग जू है और इधर भी है।
हाँ,
तो सब छत से आपने तार लगा करके ऊपर से इस तरह से लेंटर से लटका रखा है। तो छत पर जाने की जगह है नहीं है मेरे ख्याल से, होता तो पूरा छत मुझे नहीं लगता कि खाली रहता।
छत पे जाने के लिए जगह नहीं है। हाँ। हाँ, ना, छत पे जाने के लिए जगह नहीं है।
और ये घर के पीछे का जो एरिया है, मैं अगर दिखाऊं तो यहाँ भी देखिए किस तरह से पेड़ पौधों से भर रखा है। जो ये है मकान है इनका पूरा, इधर से गली है और यहाँ से देखिए यहाँ भी अलग अलग तरह के जो कोलियस है वो लगा रखा है।
हाँ।
तो कहीं से भी ब्रांच जैसे इसको काटना होता है, कहाँ से काट के लगाते हैं?
जैसे इसको इतना काट के फिर कलमी बना देते हैं। हाँ, इतना काट के लगा, हाँ हाँ, हो जाता है, पकड़ लेता है।
इतना काट के आप कहीं भी दबा देते हैं, हो जाता है किसी भी पॉलीथीन में।
हाँ।
तो शुरू में जब लगाते हैं तो इसको छाए में रखते हैं कि धूप में डायरेक्ट रखते हैं?
नहीं, छाए में कई दिन छाए में रखना पड़ता है।
और ये सब भी ऐसे ही कटिंग से ही आप लगा देते हैं?
हाँ, ये भी कटिंग से तैयार हुआ है।
ये मुझे दिखाई दे रहा है कि सब कटिंग से आपने तैयार कर रखा है और सब पॉलीथीन में है।
हम्म। हाँ।
तो इस काम को आप अकेले ही करते हैं या भैया भी साथ देते हैं?
नहीं, वो भी साथ दे देते हैं, शाम को आते हैं तो।
ठीक। तो शौक किनको ज़्यादा है, उनको या आपको?
दोनों आदमी को ऐसा हो गया।
दोनों को ही शौक है।
हाँ।
और देखिए घर के हर एक जगह का यूज़ किया है। तो आसपास तो मेरे ख्याल से कई लोग प्लांट यहाँ से ले जाते होंगे,
हाँ, ले जाते हैं।
क्योंकि अब जो शौक़ है थोड़ा थोड़ा अगर व्यवसाय का रूप लेने लगे तो और भी ज़्यादा अच्छा होता है, वो थोड़ी इनकम भी हो जाती है और शौक़ भी पूरा होता है।
हाँ।
ये कड़ी पत्ता है, ठीक, बहुत अच्छा प्लांट हो रहा है।
हाँ, ये कड़ी पत्ता है।
और ये देखिए एक Waste material जो चाय पत्ती का पैकेट होता है उसका आपने बहुत अच्छे से यूज़ किया है। यहाँ सब चाय पत्ती के पैकेट मुझे
चाय पत्ती के, सरफ के, ये सब पन्नी में हम लगा देते हैं।
सर्फ के ये है सभी, देखिए पन्नी में किस तरीके से पॉलीथीन वगैरह का यूज़ किया है। नीचे आपको सब पॉलीथीन नज़र आएंगे।
हाँ।
और देखिए क्रोटोन की वैरायटी, सब में क्रोटोन, और बड़े आसानी से ब्रांच से तैयार कर लेती हैं, इनके हाथों से हो भी जाता है। मुझे लगता है हाथों में कुछ जादू है, वरना अधिकतर लोग शिकायत यही करते हैं कि मर जा रहे हैं पौधे, लगा रहे हैं तो हमारे चल नहीं रहे हैं, और आपके सारे पौधे वेस्ट पॉलीथीन में हो रहे हैं।
इसमें ज़्यादा देखभाल करनी होती है कि इसको शाम सुबह थोड़ा पानी थोड़ा थोड़ा करके देते हैं तो नहीं सूखता है।
मतलब जो कटिंग है वो सूखना नहीं चाहिए कभी भी, और पानी का ड्रेनेज भी अच्छा होना चाहिए कि पानी जमा भी ना हो और सूखा भी ना रहे,
ना। हाँ, हिसाब से पानी देना चाहिए कि पेड़ सूखे ना।
और थोड़ा सा मतलब छायादार एरिया, पेड़ पौधों की छाया में तो अच्छा रहता है।
हाँ। हाँ।
और नीचे ये जो लगा रखा है ये क्या है?
ये वो है, अनारस का है।
अच्छा, अनानास के पौधे हैं।
हाँ।
तो ये जो अनानास आप खाते हैं उसी के ऊपर के हिस्से से ही उसकी आवाज़, ऊपर का जो जहाँ से पौधा निकला होता है थोड़ा सा काट करके उसी को ही ज़मीन में दबा दिया।
हाँ, उसके ऊपर से ये यूज किए हैं। हाँ। हाँ।
तो ये अनानास जैसे हम उसको लगा देते हैं तो कितने टाइम में अनानास दोबारा आने लगते हैं इसमें?
इसको अभी हमारे 1 साल हो गया इसको लगाए हुए।
अच्छा, अभी आया नहीं है अनानास, ठीक।
ना, अभी नहीं आया है।
यहाँ भी देखिए पुराना जो तसला है तो उसमें भी क्लांचों का पौधा लगा हुआ है। और मैं अगर ज़्यादा लंबा बनाऊंगा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, पेड़ पौधे खत्म होने का नाम नहीं ले रहे हैं। <laughs> देखिए कोई भी चीज़ इन्होंने छोड़ा नहीं है। कितने सारे कंटेनर हैं, वहाँ भी पौधे बना रखे हैं। ये चंपा का पौधा है, तो ये भी cutting से ही तैयार किया।
हाँ, ये चंपा का पौधा है, ये भी cutting से तैयार कर रखे हैं।
इधर भी एक तुलसी कट्टे में ही लगा दिया सीमेंट के, बहुत अच्छी ग्रोथ है।
हाँ
उधर जो है जो गन्ना है वो भी आपने लगा रखा है। ये फूल जो है इसमें काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं ऊपर,
हाँ,
लाल पीले कलर में। ये ख़रीदा हुआ प्लांट है क्या?
इसको भी बीज लाए थे, बीज से तैयार कर रखे हैं।
अच्छा, इसके बीज से ही तैयार हो जाते हैं।
हाँ, इसका बीज से तैयार होता है।
फूल बनने के बाद इसमें बीज होते हैं तो उसी से ही हो जाते हैं।
हाँ हाँ,
तो इसमें भी ये सारे जो पौधे इधर लगे हुए हैं सब इसी के ही हैं
इसमें सब, हाँ इसी में के हैं, सब फूल खिलेगा इसमें भी।
और सब ये बीजों से तैयार है।
हाँ, सब बीजों से तैयार हुआ है।
और ये जो बड़ा सा नज़र आ रहा है ये मेहंदी है क्या?
ये मेहंदी का पेड़ है।
ठीक, मेहंदी है। और इधर देखिए पूरी गली बहुत अच्छे से यूज़ इन्होंने किया है। यहाँ मैं देख रहा हूँ पपीते का पौधा भी बीच बीच में आपने लगाया है।
हाँ, पपीता भी लगा दिए हैं।
और ये कद्दू की बेल है क्या?
कद्दू का है, खीरा और कद्दू।
मतलब नीचे जगह है तो उसमें आपने कट्टे वगैरह का यूज़ किया और पॉलीथीन का यूज़ किया, पुराने डिब्बे है उसका यूज़ किया।
हाँ।
और यहाँ देखिए cutting लगाने की एक जगह शायद बनाई है आपने।
यहाँ पे cutting तैयार यहीं पे करते हैं।
ये देखिए इसको भी cutting से उगाने की कोशिश कर रहे हैं एरिकेरिया को, और
हाँ, इसका भी सब cutting से कर रहे हैं। हाँ, यहीं पे cutting तैयार करते हैं, उसके बाद वहाँ पन्नी में कट्टे में करके, हाँ, कट्टे में लगा देते हैं।
बाद में पन्नी में डाल देते हैं यहाँ से निकाल करके। देखिए कई सारे पौधों की cutting जो है, और बिल्कुल थोड़ा सा नमी बना हुआ है यहाँ पर, ज़मीन में थोड़ी सी जगह है लेकिन cutting बहुत तरह के हैं।
हाँ, नमी यहाँ पे रहना चाहिए cutting तैयार करने के लिए।
और यहाँ पर जो है देखिए ये जगह कौन सी है, ऊपर जो है आम का पौधा है, पूरा चारों तरफ पेड़ पौधों से भरा हुआ है और बीच में ये cutting.
हाँ
तो ऐसी जगह पर cutting भी बहुत अच्छी होती है। ये भी काफ़ी सुंदर लग रहा है पौधा।
हाँ, इसको भी बना रहे हैं कई पेड़ cutting से।
ये भी कहीं से लाए थे या नर्सरी का ही है?
ये नर्सरी से लाए थे।
नर्सरी से। तो एक से कई प्लांट जो है इस तरह से बन जा रहे हैं अब, तो इसी को अलग अलग pot में रखेंगे।
हाँ हाँ, ये एक पेड़ लाए हैं नर्सरी से, अब ये कई पेड़ बन जाएगा घर में।
ठीक। और यहाँ देख रहा हूँ आपने कोलियस की cutting काफ़ी सारा लगा दिया है,
हाँ, यहाँ पे cutting तैयार कर रहे हैं इधर।
तो इसको सब अभी पॉलीथीन में डालेंगे।
हाँ, सब पॉलीथीन में डालेंगे।
और यही चीज़ हम गमलों में लगाते हैं तो कितना ज़्यादा जो है खिल जाता है सारी चीज़ें।
हाँ।
देखिए कोई भी जगह जो है इन्होंने वेस्ट नहीं किया है घर का।
ये विंका काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये नर्सरी का है क्या?
हाँ। हाँ, ये भी नर्सरी से लाए थे, एक पेड़ लाए थे, कितने पेड़ बना दिए हैं हम लोगों ने।
अब उससे के कटिंग से, ये बीज से ही तैयार हो गए।
बीज से ये तैयार होता है। हाँ, ये बीज से तैयार होता है।
और मैक्सिकन पिटूनिया भी मुझे दिखाई दे रहा है दो कलर में, एक पर्पल कलर है, दूसरा वाइट, एक ही साथ लगा दिया।
हाँ। हाँ हाँ, एक ही साथ लगा दिए हैं।
अच्छा, इसमें एक पिंक कलर में भी आता है, वो है क्या आपके पास?
नहीं, ये दो ही कलर का है।
अच्छा, ये दो कलर का है एक साथ, बहुत सुंदर लग रहा है।
हाँ। हाँ।
और इधर देखिए बहुत सुंदर लग रहा है ये जो डबल चांदनी का पौधा है। और यहाँ से पूरी गली जो है इस तरीके से है। अच्छा, ये भी क्रोटोन का ही पौधा है।
हाँ, ये भी क्रोटन का है।
तो इसको जैसे आपने ज़मीन में लगा दिया तो इसी के ब्रांच से फिर आप कटिंग भी बनाते हैं?
हाँ, यहीं से कटिंग बनाते हैं।
यहीं से आप कलम बांधेंगे और रूटिंग पाउडर लगा करके कपड़ा बांध देंगे, मिट्टी लगा करके।
हाँ। हाँ। नहीं, इसको डाल अलग काट देते हैं, यहाँ से काट लेंगे और काट के दो बना करके लगा देते हैं मिट्टी में तो।
अच्छा, ठीक। अच्छा, मतलब 4-5 इंच की कटिंग बना करके आप मिट्टी में डाल देते हैं तो उससे तैयार हो जाता है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ,
तो अभी तो जैसे बारिश का सीज़न है तो अभी कटिंग बनाने का अच्छा समय है।
बारिश में तैयार करेंगे इसका। हाँ,
तो थोड़ा बारिश इस समय नहीं हो रही है इस एरिया में, तो उसी का इंतज़ार है।
इसीलिए वो थोड़ा। हाँ।
यहाँ भी देखिए कितने सारे पौधे, और यहाँ से पूरी मतलब नर्सरी आप धीरे धीरे बनाए दे रहे हैं घर को, और ख़ुद के plants आप तैयार किए हुए हैं।
<chuckles> हाँ, खुद हम अपने घर में ही सब तैयार कर रखे हैं।
बस मुझे लगता है कि अगर थोड़ी सी घर में जगह हो और मन हो तो खुद ही जो है इस तरह से एक छोटा मोटा व्यवसाय भी घर में बैठ के आप चला सकते हैं।
हाँ। हाँ, मगर जगह का थोड़ा कमी है इसीलिए।
अच्छा, अंत में दीदी एक सवाल और कि जो घर में हमारी अक्सर जो महिलाएं रहती है, कई बार जो है खाली भी होती है कुछ समय के लिए, तो क्या संदेश देना चाहेंगे ऐसे महिलाओं को?
मैं यही कहना चाहूँगी कि आखिर में आदमी खाली टाइम रहता है, उस समय अपना पेड़ पेड़ पौधा लगाना चाहिए, क्योंकि घर का थोड़ा सुंदरता भी बढ़ता है, अच्छा भी लगता है।
और साथ में जो ऑक्सीजन वगैरह है ये भी जो है मेंटेन रहता है, घर में हरियाली रहती है तो अच्छा भी लगता है।
हाँ। हाँ। हाँ, थोड़ा हरियाली रहता है तो अच्छा लगता है।
और ये भी नहीं, मतलब कुछ सब्जियों के पौधे भी लगा सकते हैं।
हाँ, घर में सब्जियों के पौधे भी आदमी लगा सकता है।
और मुझे तो लगता है कि जिस तरह से आपने पहले शौक़ के तौर पर लगाया था और अब धीरे धीरे एक व्यवसाय भी बनता जा रहा है, बहुत सारे कटिंग मैंने देखा आपने लगा रखा है, तो अगर लोग ये भी करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं।
हाँ, वो भी कर सकता है।
तो दीदी आपने अपना इतना सारा समय दिया, पूरा गार्डन दिखाया और कटिंग वगैरह कैसे तैयार करते हैं इसको दिखाया, इन सब के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी धन्यवाद।